अगर मैं आपको बोलूं कि चेल्सी पांच बैक टू बैक मैच हार जाती है या आर्सेनल पांच बैक टू बैक मैच हारती है, रियल मैड्रिड हारती है या बार्सिलोना हारती है, क्या आप नहीं बोलोगे कि एंजो मरेस्का सैक कर दो, मिकेल आर्टेटा सैक कर दो, हैंसी फ्लिक सैक कर दो, कार्लो एंचेलोटी सैक? आप बोलोगे ना, क्योंकि अगर एक बड़ी टीम पांच बैक टू बैक मैच हारती है, आपको लगेगा ही कि तो भाई मैनेजर जाना चाहिए। And that is what has happened. Pep Guardiola अपने करियर में पहली बार पांच बैक टू बैक मैच हार गए हैं। Five back to back games Manchester City has lost. It is like Johnny Sins unable to get a boner. It is incredible भाई। पांच बैक टू बैक मैच हार गए हैं मैनचेस्टर सिटी वाले और स्पर्स के अगेंस्ट हारे हैं भाई। स्पर्स वो भी एट होम, एटिहाड पे फोर निल पोछा भाई। स्पर्स आए, पोछा मारा मैनचेस्टर सिटी में, बोला निकलो हमारा टाउन है ये। London dominated Manchester. It is just incredible. Spurs क्या फुटबॉल के लिए भाई, क्या फुटबॉल के लिए है। पहले ही 20 मिनट में दो गोल मार दिए उन्होंने, and both of them from birthday boy James Maddison. उनमें से जो एक गोल था काइल वॉकर की इतनी भयानक गलती, वो भागते हुए आए, जेम्स मैडिसन को भागते हुए देखा, काइल वॉकर ने बोला भागने दे, बच्चा है जेम्स मैडिसन, और जेम्स मैडिसन ने जाके फिनिश कर दिया। And they are two nil up in the first twenty minutes. यहाँ पे मैनचेस्टर सिटी की अर्लिंग हालैंड की हैट्रिक हो सकती थी पहले 20-22 मिनट में। He could have had a hat-trick in the first 22 minutes, but he did not because he could not score, he could not take his chances. Stay humble है। इट इज जस्ट मतलब क्रेजी हो गया भाई, absolute insanity. Two nil half time पे जाते हैं, मगर फिर हाफ टाइम के जस्ट बाद पेड्रो पोरो एक बहुत ही प्यारा गोल मारते हैं, थ्री नील हो जाता है। And then in stoppage time I have to talk about this मुट्ठी वर्नर भाई, क्या रन बनाता है। काइल वॉकर ने उसको दो यार्ड, दो यार्ड आगे था वो टीमो वर्नर के। टीमो वर्नर भागना शुरू करता है, Kyle Walker fastest right back in Premier League साथ भागना शुरू करता है। टीमो वर्नर उसको ऐसे पीछे छोड़ के चला जाता है कि उसेन बोल्ट भाग रहा हो, इतना तेज भागता है, इतना मतलब तेज तेज मुट्ठी, तेज तेज मुट्ठी निकलती है सामने से। बहुत ही प्यारा सा, he cuts back in crosses, Bernard Johnson scores four nil, four nil. Spurs beat Manchester City four nil at Etihad. Insanity भाई, heaviest home defeat for Pep Guardiola, five defeats in a row for Pep Guardiola. कहां मिलेगा इतना कंटेंट? pep guardiola अभी कह के आए हैं कि हम सैक भी हो जाए, हम रेलीगेट भी हो जाए, मैं यहीं रहूंगा। हो जाओगे भाई, चाहे 115 चार्जेस से ना हो, बाकी के 12 25 26 मैच हार गए, हो जाओगे रेलीगेट। It will be insanity भाई, क्रेजी। ऐसा नहीं होगा, but just insane, absolutely insane. Questions need to be asked of Pep Guardiola कि क्या हो गया ऐसा चेंज, बिना रॉड्री के इतने खराब तो नहीं हो सकते। एक रॉड्री चले जाने से इतनी खराब टीम तो नहीं हो सकती। उसने, उन्होंने बोला बार्सिलोना, pep guardiola ने कि जब मैं बार्सिलोना में था, अगर आप लियोनेल मेसी हटा दोगे तो क्या ही कर लेता मैं। मगर भाई आपके पास फिर भी जावी होते, इनिएस्टा, इनिएस्टा होते, बुस्केट्स होते, पुयोल होते, इतनी खतरनाक टीम होती है आपकी फिर भी। और यहाँ पे आप कह रहे हो कि एक रॉड्री चला गया, आपके पास अभी भी केविन डिब्रोइना है, अर्लिंग हालैंड है, इतने खतरनाक प्लेयर्स हैं आपके।
But interesting questions need to be asked of Pep Guardiola, questions need to be asked of Kyle Walker. भाई क्या कर रहा था इस गेम में, इतनी खराब defending. Four nil for man for Spurs, just insane. अब अपनी टीम की बात करते हैं भाई, Leicester City versus Chelsea, the two teams in the last दस टेन ईयर्स, दस साल में पिछली दो टीम ऐसी हैं जो प्रीमियर लीग जीती हैं जिनका नाम मैनचेस्टर सिटी या लिवरपूल नहीं था, उनका match Leicester City versus Chelsea. Enzo Maresca अपनी एक्स के पास वापस जाते हुए विद इन फाइव मंथ्स और बोला कि मैं तुम्हें मारूंगा मगर प्यार भी करता हूं मैं तुमसे। ये बिल्कुल ही अब्यूजिव हस्बैंड की तरह एंजो मरेस्का पहुंचे, बोला कि भाई हराएंगे तुम्हें बट प्यार भी करते हैं। पहुंचे एंड चेल्सी पहले पंद्रह मिनट जो डोमिनेट कर रही थी ना, पचास, eighty five percent, eighty five percent possession थी चेल्सी की पहले पंद्रह मिनट में। दे वर प्लेइंग इनक्रेडिबल। पहला गोल एंजो एंजो फर्नांडिस असिस्ट करते हैं, निकोलस जैक्सन इतनी अमेजिंग फिनिश करता है ना भाई। His control on the ball was like Johnny Sins, just beautiful ball control, beautiful cutting in and just incredible finishing. Just Johnny Sins would be proud. बहुत ही बढ़िया, क्या ही खतरनाक गोल मारा। It is just beautiful from Nicolas Jackson. We are one nil up in the first fifteen minutes. उसके बाद एनडीडी एक ऐसा चैलेंज करता है जो देख के मुझे लगा कि जो रेफरी है ये बहन का टका वो लाना भूल गया है red cards. He has forgotten to bring red cards. Yellow card दिया है एक ऐसे चैलेंज के लिए जो which should have been dangerous play और थ्री गेम बैन जो टैकल था एनडीडी का। उसके जस्ट बाद सुमारे ने एक डेंजरस टैकल करा फीलिक्स का, चलो वो फिर भी डिबेटेबल है कि येलो होना चाहिए था कि रेड, इजीली रेड हो सकता था वो भी। और वार वाले भड़ुए कर क्या रहे हैं अपने बॉक्स में जो कह नहीं रहे हैं कि ये डेंजरस प्ले है। We could have been down, Leicester could have been down to nine men. उसके बाद माडुएके गोल मारते हैं but he is offside and we are still one nil up. पहले आधे घंटे में हमारी अस्सी परसेंट पोजेशन थी। लेस्टर सिटी के पास जो बॉल आ रही थी वो बस क्लियर कर रहे थे और फिर हम वापस अटैक पे आ रहे थे। पहले तीस मिनट में फोर नील अप होना चाहिए था हमें और मुझे लग रहा था कि हम रिग्रेट करेंगे कि नहीं हुआ है बिकॉज हमारा गोलकीपर है giving balls in mouth of fans since birth, Robert Sanchez. भाई गोटे जो मुंह में देता है वो आदमी। तीन बार उसने कोशिश करी कि यार एक गोल तो मार दो, लेस्टर वाले उतनी दूर से आए, one goal you can hit. और उसने इतनी गंदी पासिंग करी, काइसेडो को बॉल देता है नहीं पहुंचती, बार्दियाशील को पास देता है नहीं पहुंचती, उनके अटैकर के पास। It is disgusting, his his it's not funny anymore. मैं कह सकता हूं गोटे मुंह में, बट भाई क्या कर क्या रहा है भाई रॉबर्ट सैंचेज, निकालो भाई इसको, किसी और को डाल दो भाई, किसी और को खड़ा करा, ये टट्टी खड़ी करा दो वहां पे। He can keep better than Robert Sanchez. Just pathetic, just absolutely horrible भाई। जस्ट टट्टी दिन में दो बार निकलती है भाई, रॉबर्ट सैंचेज के पैरों से बॉल दिन में आठ बार निकल जाती है। जस्ट डिस्गस्टिंग, जस्ट पैथेटिक, एस बहुत ही बेकार है भाई, इट्स नॉट फनी एनीमोर। और जैसे ये रॉबर्ट सैंचेज हगना शुरू करता है, Leicester City starts to look more confident. Leicester City confident लगना शुरू करती है और चांसेस क्रिएट करती है, शुक्र है गोल नहीं मारती है और वन नील हाफ टाइम पे जाते हैं। मेरा कंसर्न शुरू होता है कि भाई एक ऐसा दिन तो नहीं है कि हम चांसेस ले नहीं रहे हैं, जो फोर फाइव नील होना चाहिए था वन नील है, अब रॉबर्ट सैंचेज हमारा गोलकीपर है तो और गोल पड़ जाएंगे।
और उस वही कंसर्न मेरा और एम्पलीफाई होता है जब कोल पामर मिस करता है, क्योंकि नोनी माडुएके बॉल रोक लेता है भाई। खाली गोल, एम्प्टी गोल भाई, सामने कुछ नहीं है, absolutely empty. Cole Palmer shot मारते हैं, नोनी माडुएके आके गोल लाइन क्लियरेंस करता है नोनी माडुएके भाई। ठीक है, उसकी गलती नहीं थी, बट भाई सेल्फिश थे आप पहले नोनी माडुएके, ये तो थोड़ा ज्यादा हो गया भाई कि और कोई गोल भी ना मारे। <laughs> मैं तो नहीं मारूंगा और कोई भी नहीं मारेगा, पर ठीक है। उसके बाद चेल्सी का मेरे को एक लगा भाई तुम क्रॉस पे क्रॉस, क्रॉस पे क्रॉस करते जा रहे हो, क्रॉस फिनिश करने वाला है कौन? तुम्हारे लंबे स्ट्राइकर हैं थोड़ी। मुझे याद है मुरीनियो जब वापस आया था उसने अपने फर्स्ट सीजन में बोला था, I don't know why my team begins to cross, I don't I don't have Didier to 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 finish the the crosses and then uh, I I will have to tell them to stop crossing. Tell them to stop crossing. बीच में हेडर मारने वाला कोई लंबा खिलाड़ी नहीं है भाई, क्या क्रॉस पे क्रॉस डालते जा रहे हो? जब मुरीनियो के पास हेडर मारने वाला कोई नहीं था, वो अगले साल डीडीए ड्रॉगबा वापस ले आता है कि भाई करो क्रॉस, फिर क्रॉस करनी बंद कर दी थी हमने, बट ठीक है। एंड uh, उसके बाद भाई, उसके बाद Enzo Fernandez, what a beautiful instinct from a midfielder. Cucurella pass करते हैं, जैक्सन टचडाउन करते हैं, जैक्सन फिनिश नहीं कर पाते, बट एंजो मरेस्का आते हैं, एंजो मरेस्का नहीं, एंजो फर्नांडिस आते हैं और हेडर मार के गोल करते हैं। It is two nil, Enzo Fernandez with the silent celebration, लोगों को चुप कराते हुए, and then the call me celebration also which we will talk about. Two one खत्म होता है क्योंकि लेस्टर को एक पेनल्टी भी मिलती है जो जॉर्डन आयु कन्वर्ट कर देते हैं। टू वन होता है, but Chelsea win, that is all that matters, that is all that matters right now. We हमको जीतना चाहिए था फोर नील फाइव नील टाइप का, पहले तीस मिनट में ये गेम खत्म हो जानी चाहिए थी, मगर हम फिनिश नहीं कर पाए। Johnny Sins will not be proud, he will only be proud of Nicolas Jackson. We should be able to finish, मगर ठीक है, हम अपना गोल डिफरेंस इंप्रूव कर सकते थे इस बार, क्योंकि we are feeling third with four others वाला सीन है अभी भी। आर्सेनल भी अपना मैच जीती है, उनके बारे में बात करेंगे, ब्राइटन भी जीती है, तो मगर हमें जीतना था और बेटर मार्जिन से ताकि गोल डिफरेंस इंप्रूव हो पाए और थर्ड पे हम थोड़ा अपना स्ट्रैंगल होल्ड कर लें। Enzo Fernandez man of the match, छह असिस्ट, छह असिस्ट और एक गोल पिछले पांच मैच में। एंजो फर्नांडिस भाई बहुत ही बढ़िया, तलाक हो गया उनका मैंने सुना रिसेंटली, और तब से एंजो फर्नांडिस का तलाक होते ही उनको समझ आया फिनिश अच्छा होना चाहिए, टच अच्छा होना चाहिए। तलाक मुझे शायद लगता है इसलिए हुआ है because he needed Lionel Messi to finish his chances in the bedroom also. <laughs> मगर यहाँ पे बढ़िया हो गए एंजो फर्नांडिस, अपने चांस क्रिएट भी कर रहे हैं, फिनिश भी कर रहे हैं, फिर जाके कैमरा में कॉल में भी बोल रहे हैं कि भाई डिवोर्स हो गया, जिसको मेरे डीएम्स में स्लाइड करना है कर लो। बढ़िया भाई, Enzo Fernandez man of the match, बहुत ही बढ़िया। एंड uh, ठीक है, we should have had more goals, but winning is all that matters. We are still third, दो वन जीते, टू वन जीते, three points all that matters. Arsenal की बात करते हैं, नॉटिंघम फॉरेस्ट को आर्सेनल ने हराया और बहुत ही कन्विंसिंगली हराया, थ्री नील। बुकायो साका का पहला गोल बहुत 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 ज्यादा सही था, and Thomas Partey also, Thomas Partey also scored, and end में there was a youngster also who scored with a Raheem Sterling assist. Three nil win for Arsenal against another, another, uh, against a team like Nottingham Forest, जिसके अगेंस्ट काफी टीमें स्ट्रगल करी हैं, बट uh, ठीक है, यही है जो है।
अब ये है हमारा टेबल, चेल्सी एक पॉइंट पीछे ही है <laughs> मैनचेस्टर सिटी के, पता नहीं कैसे। लिवरपूल हो सकता है नवंबर में लीग जीत गई है, अगर लिवरपूल आज अपना मैच जीत जाती है और अगले हफ्ते मैनचेस्टर सिटी को हरा देती है, they will be a stupid I think ग्यारह पंद्रह पॉइंट चौदह पॉइंट क्लियर होंगे। It is finished. ऐसी लीग तो नहीं बॉटल कर सकते भाई, चौदह पॉइंट क्लियर अगर हो गए अगर आप तो, तो नहीं बॉटल करना चाहिए, but insanity is happening in the Premier League. बात करते हैं ला लीगा की। बार्सिलोना भाई, बार्सिलोना, राफीनिया एक अर्ली गोल मारते हैं, सेल्टा वीगो का डिफेंस बहुत खराब, बट राफीनिया की फिनिश चुमेश्वर भाई, what a beautiful, मजा आ जाता है भाई ऐसे बार्सिलोना जब खेलती है ना, खतरनाक goal from Raphinha, one nil up होती है। और जैसे ही राफीनिया का गोल पड़ा था ना, मुझे लगा था भाई अब तो फ्लड गेट्स खुलने वाले हैं, गोल पे गोल आने वाले हैं, मगर चांसेस थोड़े और मिलते हैं बार्सिलोना का, फिनिश नहीं हो पाते हैं। That seems like the theme होता है ऐसा इंटरनेशनल ब्रेक के बाद, इतने टाइम बाद अगर टीम वापस आ रही है तो थोड़ा टाइम लगता है to get back into the swing of things, मगर चांसेस फिनिश नहीं होते हैं। लेवेंडोव्स्की को एक चांस मिलता है which was absolutely very very well taken, ना टैप इन ना सेट पीस, बहुत बढ़िया Lewandowski, different type of goal. Two nil up हो जाती है फाइनली बार्सिलोना साठवें मिनट में, और यहां से लगता है कि भाई अब तो बॉटल नहीं करेंगे कर बार्सिलोना तो भाई गोल पड़वाती नहीं है, ऑफसाइड करा देती है दूसरी टीम को, मगर कासाडो सेंट ऑफ हो जाते हैं एटी थर्ड मिनट में। तब भी मुझे लगा था भाई बहुत टाइम है अभी तो, दस मिनट है, दस मिनट में तो क्या ही दो गोल थोड़ी पड़ा देगी बार्सिलोना, मगर दो मिनट में दो गोल पड़ जाते हैं क्योंकि जूल्स कुंडे सोचता है डिफेंडिंग वो क्या होती है, मैं डिफेंड करने थोड़ी आया हूं यहाँ पे भाई। इतनी खराब defending from Jules Kounde. Two back to back goals for Celta Vigo, it is two all. Difficult difficult result for Barcelona to accept क्योंकि गेम हाथ में था, हाथ में आया और गेम थोड़ा let go कर दिया, which can sting a little bit, but it's fine. I think as long as Hansi Flick उनको वापस सिस्टम में डाल सकता है, हफ्ते में ब्रेस्ट को हरा सकते हैं बहुत ही बढ़िया तरह, तो मज़ा सा आ जाएगा। Johnny Sins will also be proud if you beat Brest, तो मज़ा आएगा। And I want to see what Hansi Flick's response to this is. And but ये कंसर्न है कि मैड्रिड अगर अपने अब रिमेनिंग गेम्स इन हैंड जीत गए, जितना भी खराब मैड्रिड खेल रही है अभी तक, एम्बापे के ऊपर जितने मीम्स बन रहे हैं, बार्सिलोना ने चाहे हरा दिया हो बहुत ही बुरी तरह क्लासिको से, अगर मैड्रिड अपने दो गेम इन हैंड जीत जाती है तो वो सिर्फ एक पॉइंट पीछे होंगे बार्सिलोना के। तो दिलचस्प हो सकता है ला लीगा भी काफ़ी ज़्यादा। बार्सिलोना को ये वाला मैच थोड़ा चुभ सकता है in the future, let's hope ना चुभे फॉर बार्सिलोना फैंस, मगर you never know. It is fun to watch Barcelona, दो ऑल हुआ, and yeah questions need to be asked of the defence, questions need to be asked of Pep Guardiola. अगर pep guardiola लिवरपूल से हारते हैं, should he be sacked? I am just putting this out there. It is your your uh, your comments that I'm looking forward to. Karan Singh magic का शो है 13 दिसंबर को बॉम्बे में, सोल्ड आउट है, एक शो ऑलरेडी, दूसरा डाला हुआ है, फटाफट टिकटें ले लो, वहां पे मिलेंगे। उनकी एक न्यू वीडियो भी आई है, वो भी जाके देख लेना। इस चैनल को लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो, and yeah I will see you with Champions League reviews, unless Madrid आज रात को कुछ ज़्यादा ही खतरनाक कर देती है तो हम उस पर भी वीडियो बना देंगे, मगर लग नहीं रहा है ऐसा कुछ खतरनाक होगा। बढ़िया, सी you next time.